Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो जैसा कि गाइज आप सभी को मालूम है BZYCT-131 आपका कोर्स कोड है, एनिमल डाइवर्सिटी आपके बुक का नाम है एंड यूनिट 10 हम स्टार्ट कर चुके थे जिसमें कि हम Echinodermata and Chordata Hemichordata के बारे में पढ़ रहे थे, ठीक है। तो देन आज का जो टॉपिक है हमारा, जस्ट आज हम जानेंगे उसके Autotomy और Regeneration एक्सटेंसिवली कैसे करता है उसके बारे में हम जानेंगे आज के टॉपिक में। और पिछला टॉपिक जो था हमारे general chracteristics और इंट्रोडक्शन पे था, ठीक है, जिसमें हमने Echinodermata के general chracteristics और इंट्रोडक्शन के बारे में जाना था। अ, तो देन आप हमें TELEGRAM Channel पर फॉलो कर सकते हैं at the rate bio lecturer, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा क्योंकि वहीं पे हमारे सारे नोट्स वगैरह या फिर जो भी अपडेट्स वगैरह हम वहाँ पे प्रोवाइड कराते हैं लोगों को, बच्चों को, तो वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। देन स्टार्ट करते हैं हम क्लास बिना किसी समय, अ, वेस्ट करे हुए। तो देन गाइज आप सभी को मैं बता दूं Autotomy, Autotomy देखिए यहाँ तक पहुँचने से पहले आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप क्या है प्रीवियस videos को वॉच करिए, इसके इंट्रोडक्शन को देखिए, इसके जनरल फीचर्स को देखिए, देन उसके बाद यहाँ पे इस सेकंड पार्ट पे आइए, ठीक है। देन इससे क्या होगा कि जब आप इसको पढ़ेंगे देन समझेंगे तो आपको क्या है क्लियरली एकदम क्रिस्टल क्लियर होता चलेगा दिमाग में, ठीक है। अभी जैसे कि अगर मैं कुछ बताऊँगा तो हो सकता है मैं भी आपको ना समझ में आए बीच में, खैर वैसी वैसा सिचुएशन मैं होने नहीं दूँगा, मैं आपको ऑल पार्ट जो है अच्छे से क्लियर करूँगा। बाकी अगर आप चाहें तो आप प्रीवियस videos को भी वॉच करें जिससे कि आपकी नॉलेज जो है और भी ज़्यादा इंप्रूव हो सकती है। देन बात करें Autotomy, देखिए Autotomy का अगर मैं बोलूँ सीधा साधा सा जो अर्थ होना चाहिए, जैसे कि कोई भी ऑर्गेनिज्म है, कोई भी ऑर्गेनिज्म, जैसे कि अगर मैं लिजार्ड का एग्जांपल लेता हूँ, लिजार्ड, लिजार्ड आप सभी को एक उसकी खूबी मालूम होगी, जैसे ही वो किसी तरह का थ्रेट महसूस करता है या मैं बोलूँ खतरा महसूस कर, महसूस करता है, तो देन वो क्या करता है, वह अपनी टेल को क्या कर देता है, लीव करके वहाँ से चला जाता है, यानी पूंछ को छोड़ देता है, ठीक है। जस्ट एक प्रकार का एसिड होता है या मैं कहूँ एंजाइम, मतलब कोई भी केमिकल जो होता है जस्ट उसके पूंछ के पास से, अ, रिलीज हो जाता है, देन वो क्या है, वो उसके, अ, पूरे बॉडी पार्ट से वो पूंछ जो है, टेल जो है वो अलग हो जाता है। तो देन ऐसा कब होता है, तो जब उसे किसी तरह का थ्रेट लगता है देन तो वो छोड़ देता है। तो कहने का मतलब है Autotomy वैसा फीचर या मैं बोलूं वैसी एक कैरेक्टरिस्टिक होती है एनिमल्स की जिसमें क्या होता है कि वो किसी थ्रेट को पाने के बाद वे अपना किसी भी पार्ट को, कोई भी पार्ट हो सकता है, उसका आर्म भी हो सकता है, लेग भी हो सकता है, कुछ भी पार्ट हो सकता है, वो क्या है वो वहाँ छोड़ के भाग जाता है। जैसे कि ऑक्टोपस की बात करो तो ऑक्टोपस के केस में भी ऐसा ही देखने को मिलेगा। ऑक्टोपस के केस में उसमें वो क्या है, उसका आर्म क्या है कट भी जाता है, देन क्या है अगर वो कट जाता है तो देन वो रीजनरेट भी कर जाता है, तो यानी ये एक्सटेंसिवली रीजनरेट भी कर सकते हैं अपने किसी भी बॉडी पार्ट को। क्लियर है यहाँ पे? तो हम बात कर रहे थे क्या, Echinodermata की बात कर रहे थे, Echinodermata का हमारा टॉपिक चल रहा था, ठीक है।
तो इकाइनोडर्मेटा में मैंने ये भी बताया था कि इकाइनो का मतलब होता है स्पाइनी, क्या होता है गाइस, स्पाइनी होता है, और डर्मेटा का मतलब होता है स्किन, ठीक है। तो वैसे ऑर्गेनिज्म जिसके क्या हो, स्पाइनी स्किन हो, वो क्या कहलाता है गाइस, इकाइनोडर्मेटा कहलाता है। इकाइनोडर्मेटा में आते हैं, इसमें मैंने बताया था कुछ ऑर्गेनिज्म के नाम, जैसे कि सी कुकुम्बर हो गया, या फिर सी लिली हो गया, या फिर सी उर्चिन हो गया, या फिर star fish हो गया, सारे ऑर्गेनिज्म इसका पार्ट है। देन बात करें इसके रिमार्केबल फीचर्स की, तो इसमें एक ग्रुप होता है जिसे हम क्या कहते हैं, पेंटारेमोस, सॉरी पेंटामरस रेडियल सिमेट्री, यानी इसमें ज़्यादातर जो एक ग्रुप है जिसके कहें, जिसमें कि वो पेंटामरस रेडियल सिमेट्री को फॉलो करते हैं। जैसे कि अगर मैं एक star fish को ड्रॉ करूं, इस तरीके से star fish को ड्रॉ करूं, तो star fish में आप देखोगे इसके क्या है, फाइव आर्म्स है, ठीक है। तो यही फाइव आर्म्स क्या है, पेंटामेरोस क्या बनाते हैं, रेड, रेडियल सिमेट्री बनाते हैं। रेडियल सिमेट्री का मैंने बता दिया था कि जो चारों तरफ से क्या हो, जस्ट इन्वायरमेंट को टैकल करता हो, या मैं कहूँ ये कई प्लेन से इसको हम क्या है काट सकते हैं, एक दो या दो से अधिक प्लेन से हम इसे काट सकते हैं। क्लियर है। अगर मैं बात करता हूँ रेडियल बायलैटरल सिमेट्री की, तो बायलैटरल सिमेट्री में आप देखते हो कि एक ही प्लेन से किसी ऑर्गेनिज्म को हम काट सकते हैं, ठीक है। और वो भी आपका कैसा कटेगा, जब हम उसको कट करेंगे तो वो एक मिरर इमेज बनाएगा, ठीक है। Left hand right hand, left hand side वाला जो राइट हैंड साइड वाले का मिरर इमेज होता है। देन तो रेडियल सिमेट्री की बात कर रहा था मैं, क्योंकि अभी आपने देखा कि ज़्यादातर अभी हमने देखा कि ऑर्गेनिज्म क्या है आपके एडवांस होते जा रहे थे, देन बायलैटरल सिमेट्री शो करते जा रहे थे। देन ये आपका जो आता है Echinodermata आता है, इसी में आपको एक जगह रेडियल सिमेट्री देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर हम बात करें नीडेरिया की बात करें या फिर पॉरीफेरा की बात करें, इसी में आपको रेडी रेडियल सिमेट्री देखने को मिलता है, टेनोफोरा में भी देखने को मिलता है, है ना। तो ये आपका जो है थोड़ा सा क्या कहते हैं एक्सेप्शन है यहाँ पे कि इतना एडवांस होने के बावजूद इसमें रेडियल सिमेट्री शो हो रही है। बात करें लार्वल स्टेज में आप देखते हो कि ये बायलैटरल सिमेट्री शो करता है। देन बात करें this means that their body can divided into five equal parts. मैंने बताया अभी कि ये पेंटामरोस रेडियल सिमेट्री शो कर रहा है, तो यानी इसको हम क्या है फाइव इक्वल पार्ट्स में क्या है डिवाइड कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं अराउंड द सेंट्रल एक्सिस, ठीक है। एक सेंट्रल एक्सिस मान ले, देन उससे हम क्या है फाइव इक्वल पार्ट्स में हम क्या है इसको काट सकते हैं। मान लीजिए कि सेंट्रल एक्सिस है तो हम इसको क्या है फाइव इक्वल पार्ट्स में हम क्या है इसको डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। आप चाहे ऐसे डिवाइड करिए चाहे ऐसे डिवाइड करिए, मतलब वेरियस तरीके होते हैं इसको डिवाइड करने के, वैसे आप कर सकते हैं, ठीक है। पांच पांच भाग में क्या है इक्वल इक्वल बांट सकते हैं। देन बात करें हम but the radial symmetry of adult echinoderm is secondary, ठीक है। रेडियल सिमेट्री जो है वो एडल्ट में कैसा पाया जाता है, सेकेंडरी पाया जाता है। क्यों पाया जाता है, तो अभी मैंने बताया कि लार्वल स्टेज में क्या है ये बायलैटरल सिमेट्रिकल होता है, या मैं बोलूँ बायलैटरल सिमेट्री शो कर रहा होता है, तो देन ये जो हमें रेडियल सिमेट्री जो एडल्ट में देखने को मिलता है वो जस्ट सेकेंडरी सिमेट्री फॉलो मतलब एक तरीके से होता है। देन इसमें लिखा भी है larva of echinoderms are bilaterally symmetrical. Larva क्या होता है Echinodermata का, बायलैटरल सिमेट्रिकल होता है। देन बात करें ड्यूरिंग मेटामॉर्फोसिस, ये बायलैटरल सिमेट्री जो है लार्वा का वो रिप्लेस किसके द्वारा हो जाता है, रेडियल सिमेट्री के द्वारा रिप्लेस हो जाता है एडल्ट में। क्लियर है। इकाइनोडर्म जो है उसका रिलेशनशिप जो है अदर रेडियल सिमेट्रिकल इनवर्टिब्रेट से होता है। देखिए इसमें मतलब नहीं होता है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है echinoderms have no relationship with other radially symmetrical invertebrates, ठीक है, जो जिनमें वर्टिब्रा नहीं पाया जाता है, तो इसका कोई इससे मतलब इकाइनोडर्म्स का इन सबसे रिलेशन नहीं। जैसे कि बात कर ले टेनोफोरा की बात कर ले या फिर आ, क्या कहते हैं नीडेरिया की बात करें या पोरीफेरा की बात करें, इसका इससे कोई रिलेशन नहीं है। देन बात करें yet another characteristic of echinoderm is the presence of internal skeletal form of calcareous ossicles, ठीक है। तो अभी तक हमने देखा कि ज़्यादातर जो ऑर्गेनिज्म हमें मिलते थे वो क्या थे, उसमें आपको एक्सोस्केलेटन देखने को मिलता था। क्या है गाइस, एक्सोस्केलेटन या मैं बोलूँ आउटर स्केलेटन देखने को मिलता था, ठीक है, यानी बॉडी के बाहर स्केलेटन देखने को मिलता था। अब ये जो आपका Echinodermata आता है तो इसके अंदर क्या है, ये बोनी ऑसिकल्स जो हैं वो प्रेजेंट आपको देखने को मिलेगा। और किस तरीके से देखने को मिलता है तो जस्ट अभी हम उसकी चर्चा करते हैं। तो जस्ट ये कैसे होते हैं, ये जस्ट गोल गोल से आपके इस तरीके से, इस तरीके से मैं बात करूं तो ये कुछ इस तरीके से ऑसिकल्स होते हैं और ये ऑसिकल्स आपको पूरी बॉडी में मिल जाएंगे इस तरीके से। मैंने पिक्चर, पिछले वीडियो में दिखाया भी था बना के, इस तरीके से, इस तरीके से छोटे-छोटे प्लेट्स होते हैं, ये, ये बोनी प्लेट्स होते हैं और ये बोनी प्लेट्स इस तरीके से अरेंज होते हैं जो कि इसको एक शेप प्रदान करते हैं, जो कि आप स्टार शेप देख सकते हो, स्टार वाला शेप हो गया या फिर और अदर शेप में ये क्या है, इस तरीके से आपका, ये सही से मैंने बनाया तो नहीं है बट यहाँ पे आप देख के समझ सकते हो ये कैलकरस ऑसिकल्स होते हैं। कैलकरस ऑसिकल्स कहने का मतलब क्या है, ये ऑसिकल्स जो है, ये बोनी ऑसिकल्स जो है वो सी ए सी ओ थ्री द्वारा बने होते हैं, यानी कैल्शियम कार्बोनेट द्वारा बने होते हैं ये इंटरनल स्केलेटन, है ना। एंड देन ये क्या है, ये सारे ऑसिकल्स एक मसल्स द्वारा बाइंड होते हैं, ये भी याद रखिएगा, एक मसल्स द्वारा बाइंड होते हैं, इसमें मसल भी होता है, है ना। और उसके ऊपर तो मैंने बताया है डर्मल लेयर या मैं बोलूँ स्किनी लेयर प्रेजेंट होता है। इसमें ये भी मैंने बताया था कि इसमें हॉरिजॉन्टल बोन्स भी होते हैं। क्या है गाइस, हॉरिजॉन्टल बोन्स भी होते हैं जो कि इसमें स्पाइनी लुक इसे देते हैं। इस तरीके से इसी के ऊपर हॉरिजॉन्टल बोन, इसे खड़े खड़े से ये कैलकरस बोन होते हैं जो कि इसको स्पाइनी प्रेजेंस प्रदान करते हैं, स्पाइनी प्रेजेंस देते हैं। क्लियर है। देन यहाँ पे ऑसिकल्स में भी आर्टिकुलेट विथ वन अनदर और दे मे बी सचर्ड टुगेदर, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है जस्ट ये जो बोन है वो आर्टिकुलेटेड हो सकते हैं, मतलब एक दूसरे पे क्या है जस्ट इस तरीके से चढ़े भी हो सकते हैं, जो कि एकदम सचर्ड, सचर्ड की मीनिंग मैंने बताई थी ना, सचर्ड, जस्ट स्टिचेस, स्टिचेस देखने को लगे, है ना। तो ये आपको बीच बीच में ऐसा लगा कि स्टिचेस टाइप है, जस्ट वो स्पाइनी सा लुक आएगा। देन स्पाइंस ऑफ जो।
ये जो स्पाइन जो आता है, तो मैंने बताया था अभी जो हॉरिजॉन्टल बोन है इसको हम क्या कहते हैं, ये हॉरिजॉन्टल बोन जो इसी, इस तरीके से यहाँ पे जैसे इस तरीके से अरेंज है, ये जो है यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ ऑसिकल बनाया है, कैलकरस ऑसिकल, तो यहाँ पे क्या है ये, अम, स्पाइन, स्पाइनी बोन जो है ये जस्ट एक तरीके से हॉरिजॉन्टली खड़े होते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, ट्यूबरकल्स कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, ट्यूबरकल्स कहते हैं, ट्यूबरकल्स, ठीक है। तो इसको ऑसिकल नहीं समझ लेना, ये जो हॉरिजॉन्टली बोन अरेंज होते हैं उनको क्या कहते हैं हम, ट्यूबरकल्स कहते हैं। यहाँ पे लिखा भी है project out from the surface of that, um, that gives the animal warty और स्पाइनी, यानी इसको क्या है, बॉडी को वर्टी और स्पाइनी लुक क्या है प्रदान करते हैं। एंड इसमें लिखा है, अ, फ-, और इसलिए इसका नाम क्या है, इकाइनोडर्मेटा पड़ता है। ये चीज़ तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है ना। स्पाइनी स्किन्ड एनिमल्स, यानी वैसे एनिमल जिसके स्किन पे क्या हो, स्पाइंस हो। और स्पाइंस ऐसे तीखे स्पाइंस नहीं होते जैसे कि एकदम आपने हाथ डाला देन वो क्या है आपके ब्लडिंग होने लग जाए, है ना, वैसा तीखा स्पाइन नहीं देखने को मिलेगा। ये जस्ट, अ, स्पाइन जो होता है सॉफ्ट टाइप ही होता है, है ना। देन बात करें, अ, अ, थर्ड कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स की बात करें इसमें इकाइनोडर्मेटा की, तो इसमें presence of an unique system, यानी एक यूनिक सिस्टम होता है जिसे हम Water vascular system कहते हैं। Water vascular system मैंने पहले भी बताया था कि इससे पहले हमने कहाँ देखा है Water vascular system, तो आप सभी को याद आएगा कि सर यस नीड एरिया में हमने क्या है, नीड एरिया में हमने, अ, क्या है, अ, Water vascular system देखा था। क्लियर है। और वाटर कैनाल सिस्टम किसमें देखा था, पॉरीफेरा में देखा था। तो ये जो एक इसमें एक स्पेशल टाइप का एक कैनाल सिस्टम बिल्ड होता है, कैनाल कह रहा हूँ, वस्कुलर सिस्टम बिल्ड होता है जिसके थ्रू वाटर ट्रेवल करता है उसके पूरी बॉडी में। एंड देन जो भी ऑक्सीजन वगैरह होता है वो उसके एक स्पेशल टाइप, अ, क्या है, अ, ऑर्गन पाया जाता है जिसे हम कहते हैं ड्र-, डर्मल ब्रांचिया कहते हैं। डर्मल ब्रांचिया तक पहुंचाता है, जो कि क्या करता है वाटर में से ऑक्सीजन को सेपरेट करता है एंड देन पूरे सेल तक बॉडी पहुंचाने का काम करता है। वो मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया भी था आपको। देन ये सिस्टम जो है सिलोमिक कैनाल से फिल्ड होता है एंड इसमें क्या है सरफेस अपेंडेजेस पाए जाते हैं, ठीक है। And beside the functioning as food gathering and क्या है गैस ट्रांसपोर्ट सिस्टम, यानी ये क्या कैसे काम करते हैं, जस्ट उन्हें अगर फूड गैदर करना हो या फिर गैस ट्रांसपोर्ट सिस्टम करना हो तो ये सारे के सारे फंक्शंस जो है ये इसके कैनाल सिस्टम के द्वारा होते हैं। वैसे मैं बात करूँ तो इसमें अलग से माउथ भी होता है। Then also aids in locomotion of the animal, और ये लोकोमोशन में भी हेल्प करते हैं। क्या है, लोकोमोशन में भी ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो, अ, गैस ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है यहाँ पे लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। इकाइनोडर्म जो है पोजेस करता है extensive coelom that has the perivisceral, uh, cavity as well as the, uh, क्या है cavity of water vascular system. Coelom of the enterocoelous type होता है। एंटेरोसिलोस मैंने बताया था, एंटेरोसिलोस यानी बहुत ही ज़्यादा एडवांस टाइप का यूसिलोमेट होते हैं ये। एंड, सिलोमिक फ्लूइड की बात करें तो ये क्या है, सिलोमिक फ्लूइड में ये क्या है, अमीबोसिस्ट कंटेन करता है। हाइमोसाइट आपको हाइमोसाइट्स देखने को नहीं मिलेगा, अमीबोसाइट्स देखने को मिलेगा। देन ब्लड वस्कुलर सिस्टम की बात करें इकाइनोडर्म में तो ये काफी ज्यादा रिड्यूस होगा and does not play an significant role of circulation. Structure की बात करें तो डर्मल ब्रांच और ट्यूब फिट होता है और Water vascular system इसमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के थ्रू होता है। देन होलोथोरिडिया की बात करें जिससे आपका सी कुकुम्बर बिलोंग करता है, इसका जो स्ट्रक्चर है इसमें आपको रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो है जस्ट ट्री लाइक देखने को मिलेगा। देन ये क्या करता है, that aids in gas exchange, ये भी एक गैस एक्सचेंज में काम आता है। अनदर क्लास की बात करें, ये है आपका ऑफिरोडिया, जो कि इसमें बुरसा जो है, बुरसा प्ले करता है role of respiration and echinoderm जो है can lose their body parts of by autotomy. Autotomy के जरिए क्या है, ये इकाइनोडर्म जो है ये अपने बॉडी पार्ट को लॉस कर लेता है। जैसे कि मैं बात करूँ star fish की, तो star fish में अगर उसका एक मतलब आर्म कट भी जाता है तो देन वो क्या है, वापस से वो रीजनरेट भी कर सकता है। ठीक है, ये चीज़ आप कॉमन सी फीचर जानते होंगे। अगर यहाँ से इसका एक पार्ट काट दिया जाए, आर्म काट दिया जाए, तो देन ये वापस से ग्रो भी कर सकते हैं, है ना, ये अलग भी हो जाता है और ग्रो भी कर लेते हैं। तो कुछ इस तरह का सिस्टम होता है। यदि आपको इसमें क्लियरली नहीं समझ में आया तो मैं एक आपको क्या है जस्ट इसका फिगर बना के दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो गाइज जैसा कि अगर star fish की बात करें तो star fish कैसा दिखता है आपका, कुछ इस तरीके का star fish होता है। ये देखिए, ये, ये, ये कुछ इस तरीके का star fish होता है। ठीक है, ये है star fish. ठीक है, अ, थोड़ा सा थ्री डी लुक देते हैं इसे, है ना, तो ये कुछ इस तरीके का थ्री डी लुक हम देने की कोशिश करते हैं। एंड, uh, इस तरीके का मान लीजिए कि लुक होता है। तो देन ये जो star fish है, ये star fish है, तो इसको हम बनाए सही से, तो देन इसको इकाइनोडर्मेटा में कंसीडर इसलिए करते हैं, Echinodermata में क्यों कंसीडर करते हैं, क्योंकि इसके अंदर स्पाइंस पाए जाते हैं और कुछ इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो रहे होते हैं। वो स्पाइंस जो हैं इस तरीके से स्पाइनी बॉडी क्या है, रिफ्लेक्ट हो रहा होता है। क्लियर है बात यहाँ पे। देन बात करें इसके अंदर क्या मैंने बताया था, अगर इसके स्किनी पार्ट को हटा दिया जाए इस तरीके से, ये मान लीजिए कि ये क्या है, डर्मल लेयर है, इसके ऊपर स्किनी लेयर है, तो अगर स्किनी लेयर को हटा दिया जाए तो कुछ इस तरीके से इसकी बॉडी के अंदर जो है आपको ऑसिकल्स देखने को मिलेंगे। ये मैं बना देता हूँ यहाँ पे इस तरीके का, यहाँ पे इस तरीके से गोल गोल से ये क्या होते हैं, प्लेट लाइक जो क्या होते हैं गाइस, ये ऑसिकल्स होते हैं। जस्ट इसको एक, अ, शेप प्रोवाइड कराते हैं इसको, है ना, तो शेप प्रोवाइड कराने में काफ़ी ज़्यादा ये हेल्पफुल होते हैं। जस्ट ये प्रॉपर वे में तो नहीं बन रहा, बट जो भी है यहाँ पे आपका जस्ट एक इमेजिनेशन हो जाए, तो देन मैंने सोचा कि आपको यहाँ पे बता दूँ। ठीक है, तो थोड़ा सा मान लीजिए कि ये star fish है, और ये star fish में ये जो गोल गोल से जो ये आपको प्लेट्स दिख रहे हैं, ये प्लेट्स को हम क्या कहते हैं, बोनी ऑसिकल्स कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस? बोनी ऑसिकल्स कहते हैं, ऑसिकल्स। ये बोनी ऑसिकल्स किसके बने होते हैं? तो ये बोनी ऑसिकल्स सी ए सी ओ थ्री के बने होते हैं, यानी कैल्शियम कार्बोनेट के ये बने होते हैं गाइस। देन और इसमें क्या है, ये जो सारे ही बोन्स क्या हैं, फ्लेक्सिबिलिटी, ये जो एंडोस्केलेटन है इसके अंदर, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी किससे आता है? तो ये सारे ही जो बोन्स है, प्लेट्स है, ये कुछ मसल्स से क्या होते हैं, अटैच्ड होते हैं। इस तरीके का मसल्स होता है इनमें, जो कि क्या होते हैं, ये अटैच होते हैं मसल्स के, है ना। और ये जो मसल है इस तरीके से अटैच होता है, इस तरीके से अगर मैं बात करूं, इस तरीके से मसल से अटैच होते हैं ये, क्लियर है। देन इससे क्या होता है, इनमें थोड़ी सी टेंडेंसी आती है किस टाइप की, ये फ्लेक्सिबिलिटी आती है, ठीक है, ये फ्लेक्सिबिलिटी शो करता है, जब ये चल रहा होता है तो ये काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी शो करता है। देन बात करें हम इसके बाद इसमें और आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, तो इसके बाद आपको इसमें अगर मैं बात करूँ तो यहाँ इसके जो एबनॉर्मल पार्ट में क्या बात कर रहा हूं मैं, डोर्सली, डोर्सली इसमें एनस प्रेजेंट होता है। क्या है गाइस, एनस प्रेजेंट होता है। ये पार्ट कौन सा कहलाएगा फिर, एबनॉर्मल पार्ट कहलाएगा, एबनॉर्मल कह रहा हूँ सॉरी, ये एबोरल पार्ट कहलाएगा, ठीक है, एब ओरल पार्ट। क्यों ये एबोरल पार्ट कहलाएगा? क्योंकि इसका ओरल पार्ट जो है आपको वेंट्रली देखने को मिलेगा। क्या है, वेंट्रली इसमें ओरल पार्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। आ, बात करें एनस मैंने कहाँ बताया था, तो ये डोर्सली प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा। देन और हम क्या-क्या इसमें कर सकते हैं, तो यहाँ पे और आप देखिए कुछ इस तरीके से ये जो शेप है star fish का, इसमें कई सारे कैनाल सिस्टम बिल्डअप होते हैं। क्या होते हैं गाइज? कैनाल सिस्टम बिल्ड होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ सही से बना के थोड़ा सा, देखिए तो ये कुछ इस तरीके का star fish होता है। और यहाँ पे क्या होता है, एक इस तरीके का क्या होता है, ये ये होता है एक पोर होता है जिसमें से वाटर क्या होता है, एंटर करता है। क्या है, वाटर एंटर करता है, जिसे हम क्या कहते हैं, मैड्रेपोराइट कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, मैड्रेपोराइट। यहाँ पे बताया नहीं गया है बट मैं बता दे रहा हूँ, मैड्रेपोराइट होता है इसमें, क्योंकि ये Water vascular system को फॉलो करता है, Water vascular system होता है इसमें। तो Water vascular system यहाँ से एक इसकी साइड में इस तरीके का रिंग होता है, इस तरीके का आ, ये रिंग होता है। और ये रिंग क्या है, यहाँ से पानी आए और इन रिंग में इस तरीके से वाटर चला जाता है। इस रिंग को कहते हैं हम रिंग कैनाल। क्या कहते हैं गाइस, रिंग कैनाल कहते हैं। बात कर रहे थे हम यहाँ से क्या है, कई सारे इस तरीके के ट्यूब जो हैं यहाँ से डिवाइड होके वेरियस जो पार्ट है इसका या आर्म्स को कहें, यहाँ पे चला जाता है ये इस तरीके से।
ठीक है। एंड ये क्या है, ये सारे जो आर्म्स हैं यहाँ पे छोटे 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 इसके फीट्स होते हैं। मैंने बताया था यहाँ छोटे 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 काफ़ी सारे फीट होते हैं। आप चाहो तो यूट्यूब पे सर्च करना और इसको देखना कि ये किस तरीके से दिखते हैं। तो आप देखोगे इस तरीके से यहाँ पे ये स्पाइनी से क्या होते हैं, फिट होते हैं। ये स्पाइनी से आप वो, अ, लोकेट मत कर लेना, इसका जो अभी हमने बोन के बारे में बताया था, नहीं, ये स्पाइन जो है ये जस्ट इसका फुट है, जिसे हम क्या कहते हैं, ट्यूब फिट कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, ट्यूब फिट कहते हैं। अब ट्यूब फिट कहने का रीज़न है, ट्यूब फिट का रीज़न क्यों है, कहने का रीज़न क्यों है, क्योंकि ये जो है ये जस्ट ये सिर्फ फुट फिट नहीं होते, जस्ट ये ट्यूब होते हैं, जिसमें से ये क्या है, ये जितने भी कैनाल सिस्टम है ये सारे ट्यूब फिट से क्या है, कनेक्टेड होते हैं, ये ट्यूब फिट से कनेक्टेड होते हैं। अब होता क्या है, यहाँ से ये वाटर कैरी करा इन्होंने, वाटर कैरी करा। अब इनको क्या करना है, एक जगह से दूसरे जगह मूवमेंट करना है। क्या करना है गाइस, एक जगह से दूसरे जगह मूवमेंट करना है। तो देन ये वाटर इधर आएगा और इसी के थ्रू होते हुए ये रिंग कैनाल में आएगा और रिंग कैनाल से जो वेरियस ट्यूब जो यहाँ पे डिवाइड हो रहे हैं इन ये वेरियस ट्यूब में आएगा। देन उसके बाद यहाँ पे ये, ये इस तरीके से ट्यूब फिट है, ट्यूब फिट से वाटर जो है एक्सेलेंट हो जाएगा, यानी बाहर आ जाएगा, इसका जो करंट है एक्सेलेंट करंट बाहर आ जाएगा। क्लियर है। और इसी के मदद से ये क्या है, लोकोमोशन भी कर पाते हैं, लोकोमोशन भी कर पाते हैं और एक जगह से दूसरे जगह पे भी जा पाते हैं, है ना। तो कुछ इस तरीके से इसमें आपको लोकोमोशन भी देखने को मिलेगा। और इसमें क्या क्या है, एक चीज और था यहाँ पे पेडिसलेरिया जो की बात कर रहे थे हम, तो कुछ इस तरीके का इसमें क्या है, इस तरीके से क्या होता है, इस तरीके का ये जस्ट क्रैब में होता है ना, तो इस तरीके का क्या है पेडिसलेरिया, इसे, इसे ये जो है आपको देखने को मिलेगा, बहुत, बहुत छोटे छोटे होते हैं, तो इसको हम कहते हैं पेडिसलेरिया। क्या कहते हैं, पेडिसिलेरिया, जो भी है स्पेलिंग पे ना जाए। देन ये पेडिसिलेरिया का वर्क क्या होता है, तो इसके बॉडी में जो भी मतलब ऐसा कुछ, अ, सैंड हो गया या कुछ ऐसा फॉरेन पार्टिकल्स अगर अटैच हो जाता है तो ये इसकी मदद से क्या है, खुद को क्लीन करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो पेडिसिलेरिया का ज़्यादा कोई वर्क नहीं होता है। देन बात करें यहाँ पे, जैसे कि मैंने ये फिगर बनाया था, तो इसके ऊपर एक इस तरीके का ये होता है, क्या कहते हैं, ये तो आपके अलग से ये स्पाइंस तो हो ही गए, है ना, ये जो स्पाइन जो है ट्यूबनिकल जो हो गए, ये, अ, ट्यूबनिकल जो बोन है ये अलग से हो गए। देन यहाँ पे कुछ इस तरीके का ये इस तरीके का उभरा हुआ, अ, ये पार्ट होता है। तो यहाँ पे आप देखोगे ये जो पार्ट है इसको हम क्या कहते हैं, तो इसको हम कहते हैं गाइस ये डर्मल ब्रांचिया होता है। Dermal branchia, dermal branchia, dermal branchia का क्या रोल होता है, C H I A. Dermal branchia का रोल गाइस यहाँ पे होता है रेस्पिरेशन का। रेस्पिरेशन जो है ये डर्मल ब्रांचिया ही द्वारा परफॉर्म किया जाता है। कैसे, यहाँ पे आप देख रहे होगे यहाँ पे क्या है, काफी सारे फ्लूइड फील्ड, ये जो डर्मल ब्रांचिया जो है ये फ्लूइड फील्ड होता है। क्या है गाइस, फ्लूइड फील्ड होता है।
फ्लूइड फिल्ड होता है। और साथ साथ ये क्या है, ये जो वाटर कैनाल सिस्टम जो इसके अंदर हमने देखा, ये वाटर कैनाल सिस्टम से भी अटैच्ड होता है, यानी जो भी वाटर जाएगा वो क्या है, डर्मल ब्रांचिया से होते हुए जाएगा, है ना। तो डर्मल ब्रांचिया को जो भी ऑक्सीजन उसकी रिक्वायरमेंट होती है वो डर्मल ब्रांचिया क्या है, वो जस्ट इस वाटर से मतलब ऑक्सीजन को अलग कर लेता है ये डर्मल ब्रांचिया, और वेरियस पार्ट तक, वेरियस सेल तक ये ऑक्सीजन को पहुंचा देता है। तो कुल इस तरीके से डर्मल ब्रांचिया का रेस्पिरेशन में रोल होता है। बात कर रहे थे हम ट्री की, तो ट्री भी एक प्रकार का रेस्पिरेटरी सिस्टम है जो कि आपको किसमें, होलो, अ, थ्रोडिया में देखने को मिलेगा, ठीक है, होलोथोरिया में आपको देखने को मिलता है ये ट्री, अ, रेस्पिरेटरी ऑर्गन। और भी बहुत सारे रेस्पिरेटरी ऑर्गन हैं जो कि हम आगे, बुरसा, बुरसा जो है आपका, बुरसा भी मैंने बताया, तो बुरसा जो है आपका किस में देखने को मिलेगा, तो बुरसा हो गया मेनली आपका ऑफी, ऑफियोरोडिया में देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो था आपको, अ, जो भी अंदर का जो काम था वो आपको क्लियर हो गया होगा। तो आई होप सो आप सभी को वीडियो बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा और एक एक पार्ट समझ में आएगा। अगर नहीं समझ में आया हो तो आप मुझे कमेंट में करके पूछ सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करे बिना बिल्कुल भी ना जाइएगा, एंड जो हमारे नए व्यूवर्स हैं वो सब्सक्राइब करके जाए चैनल को, बेल आइकन बटन को प्रेस कर देंगे तो उनको हमारी videos की जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।